कॉछ करते हैं क्वेशन क्या करते है A man has some hands and some cow If the total number of head of hen and cow together is 50 and the sum of feet of hands and cows together is 142 than the total number of cow is क्या कह रहा है कि एक आदमी है उसके पास कुछ मुर्गिया है और कुछ गाये है उनके head की संख्या सरों की संख्या जो है 50 है और पैरों की संख्या ठीक है वह 142 है तो हमसे पूछ रहा है कि गाये की total संख्या बताईए कितनी गाये है उसके पास तो इस case में हमें पता है कि मुर्गियों की सर का भी एक सर होता है और गाये का भी एक सर होता है तो अगर हम यह मालने कि cow total number of cows हो है वह x है तो इस value से मतलब 50 total number of heads से हम hands की संख्या निकाल सकते है कैसे कि अगर total number of cows x है तो hen कितनी होंगी मुर्गियों कितनी होंगी उसके पास 50 minus x क्यों क्यों क्योंकि cow का भी एक ही सर होता है और hen का भी मुर्गियों का भी एक ही सर होता है तो इस तरह से हम x अगर cow को मान रहे है तो 50 minus x हमारी hen की value हो जाएगी further हमसे क्या कहता है कि इनके feeds का, पैरों का, अलब हैं, cow के case में कितने पैर हो जाएंगे, 4, और hand के case में कितने पैर हो जाएंगे, 2, इसकी जो value है, वो कितनी है, total feeds की value कितनी है, 142 है, it means 4x plus 250 minus x, ये कितना हो जाएगा, 142 हो जाएगा, हम इस expression को solve करके x की value find out करेंगे, और हमें cow की total value निकल के आ जाएगी, तो 4x plus 100 minus 2x, बराबर कितना हो जाएगा, 142 हो जाएगा, यहां से 4x में से 2x minus कर देंगे, तो 2x आ जाएगा, इस 100 को इस side ले जाएगे, तो ये कितनी हो जाएगी, 42, तो x की value जो निकल के आएगी, means cow की value निकल के आएगी, 21. कर दो कि उतारगा, जाएगी, 2. आएगा जाएगे, तो इस beds